दोस्तों एक बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने पुलिस के पदों पे एक बड़ी वैकेंसी निकाली है दोस्तों। उसी का अपडेट आज मैं देने वाला हूं दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे होंगे, मैं झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की वेबसाइट में हूं दोस्तों। तो मैं यहां ज़्यादा समय ज़्यादा देरी नहीं करते हुए मैं इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके दिखा देता हूं दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है ब्राउचर ऑफ जेएसएससी, तो यहाँ पे आप क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ, अब डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों इसको। यहाँ पे मैं पढ़ के दिखा देता हूँ दोस्तों। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग चाय बागान कालीनगर नामकुम रांची की तरफ से ये वैकेंसी निकली है दोस्तों। मैं जल्दी से पढ़ के बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो वैकेंसी निकली है उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के तहत उत्पाद सिपाही संवर्ग के लिए निकली है दोस्तों। उत्पाद सिपाही के लिए निकली हुई है। यहाँ वैकेंसी आप देख सकते हैं, अनारक्षित यानी सामान्य जनरल कैटेगरी के लिए दो सौ चौंसठ है और अनुसूचित जाति एससी के लिए एक सौ अड़तीस है और अनुसूचित जाति एसटी के लिए पचास रिक्ति है और अत्यंत पिछड़ा जाति के लिए बाईस है, अनुसूची वन के लिए और अनुसूची टू पिछड़ा जाति के लिए चौवालीस सीटें हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल पाँच सौ अठारह सीटें हैं दोस्तों। बहुत दिनों के बाद पुलिस में वैकेंसी निकली है दोस्तों। इस मौका को हाथ से ना जाने दे दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन कब स्टार्ट होगा दोस्तों। यहाँ पे मैं गोल करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं गोल करके दिखा दिया हूँ। यहाँ पे छब्बीस बारह दो हज़ार अठारह को स्टार्ट हो जाएगा ग्यारह बजे से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन और नौ दो नौ फरवरी दो हज़ार उन्नीस तक आप इसका आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। इसका आ, पेमेंट के बारे में नहीं बताया गया दोस्तों। पेमेंट जो भी होगा मुझे लगता है पाँच सौ से एक हज़ार के बीच ही होगा, लेकिन आप भर दीजिए दोस्तों। ये बहुत बड़ी वैकेंसी है दोस्तों। यहाँ पे आगे मैं और बता देता हूँ कि अगर इस वैकेंसी को आप भरना चाहते हैं तो स्थानीय निवासी होना ज़रूरी है झारखंड राज्य का। आप झारखंड राज्य के राज्य के स्थानीय निवासी है तभी इस आवेदन को भर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि झारखंड में स्थानीय नीति लागू हो चुका हुआ अन्य राज्यों की तरह। यहाँ पे आगे भी बता देता हूँ, इसका जो वेतन मिलेगा पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो दो सौ मिलेगा। आप वेतन पे नहीं जाइए, धीरे धीरे बढ़ जाता है और उन्नीस सौ ग्रेड पे है। और इसका जो है भारत के अंदर किसी भी विद्यालय से मैट्रिक पास होना जरूरी है दोस्तों। इसके लिए देखिए आपका शारीरिक योग्यता जो ऊंचाई होता है, हाइट होता है, वो ज़्यादा नहीं है दोस्तों। एक सौ साठ, एक सौ पचपन, एक सौ साठ, एक सौ अड़तालीस इस तरह से है। आप इसको अच्छे से पढ़ के देख सकते हैं झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की वेबसाइट में विजिट करके। ज़्यादा नहीं है दोस्तों, यहाँ पे ऊंचाई और सीना ज़्यादा नहीं मांगा गया है और एग्जाम की तुलना में आप देख सकते हैं ये बहुत बड़ी है वैकेंसी है। और इसमें देख सकते हैं क्या क्या होगा मेडिकल में, आप पहले से देख सकते हैं। शारीरिक बनावट में मुड़ा घुटना, धनु पैर समतल और इस सिरा उंगलियों का उचित ढंग से नहीं घूमना, ये सब देखा जाएगा दोस्तों। आप कलर ब्लाइंडनेस है या नहीं, रतौंधी वगैरह, आपको आँख की कोई बीमारी तो नहीं है, ये सब देखा जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 18 वर्ष न्यूनतम मांगा गया है और 25 वर्ष अधिकतम मांगा गया है और एस टी एस सी के लिए 28 वर्ष, इसी तरह से मतलब न्यूनतम 18 और मैक्सिमम मान लीजिए 25 से ऊपर मांगा गया है। और यहाँ पे आरक्षण तो आपको पता है झारखंड राज्य के निवासी ही भर सकते हैं, उसके लिए आपको जाति प्रमाण पत्र और स्थानीय प्रमाण पत्र होना जरूरी है दोस्तों। अगर नहीं है तो आप बना लीजिए। और यहाँ पे आपको देख सकते हैं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह के पश्चात निर्गत में जाति प्रमाण पत्र होना जरूरी है दोस्तों। इकतीस मार्च 2017 के बाद का बना होना जरूरी है, अगर नहीं बना तो बना लीजिए जल्दी से। और यहाँ पे आप देखिए इसका जो वैकेंसी निकला हुआ है, इसमें जो सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन प्रोसेस पहले लिखित परीक्षा होगा, उसके बाद शारीरिक जांच परीक्षा होगा, उसके बाद चिकित्सीय जांच परीक्षा होगा, जो उसकी उसी का हॉस्पिटल में लिया जाएगा झारखंड के। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, आगे और बता देता हूँ, यहाँ पे पेपर होगा, तीन पेपर होगा दोस्तों, तीन पेपर लिखित परीक्षा का होगा। आ, तो पत्र वन पे होगा यानी पेपर वन पे होगा यहाँ पे, और ये पेपर टू है, पेपर थ्री है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पत्र वन पे भाषा ज्ञान होगा, हिंदी भाषा और अंग्रेजी भाषा से प्रश्न पूछे जाएंगे, अस्सी हिंदी से और चालीस अंग्रेजी, टोटल एक सौ बीस पूछे जाएंगे। और इसमें दोस्तों देखिए सभी कैटेगरी के लिए तीस परसेंट लाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, तीस परसेंट आप ला सकते हैं, हिंदी और अंग्रेजी तो पढ़े ही होंगे। और यहाँ पे पत्र टू में आपका क्षेत्रीय से होगा, आप जिस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, जिस क्षेत्र से आप भरे हैं, उसी से मतलब रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें सौ वैकल्प ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे दोस्तों, इसमें आपको टिक करना होगा। और पत्र थ्री में, पेपर थ्री में आप देख सकते हैं एक सौ बीस प्रश्न होंगे, समान अध्ययन से चालीस प्रश्न होंगे और झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान होगा तो पचास प्रश्न होंगे, समान विज्ञान और समान गणित, समान विज्ञान से बीस और समान गणित दस प्रश्न होंगे, कुल एक सौ बीस हो गए। और इसमें देख सकते हैं दोस्तों पत्र टू और पत्र थ्री दोनों में मिला के कम से कम आपको चालीस परसेंट लाना जरूरी है समान कैटेगरी के लिए और O B C S T के लिए इसी तरह से चालीस से नीचे वही तीस पैंतीस लाना, इसको भी मैं आगे बता दूंगा दोस्तों, यहाँ पे लिखा होगा कहीं पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं वही जो बताया हूँ, इस तरह से उतने प्रश्न पूछे जाएंगे। देख सकते हैं दोस्तों समान ज्ञान में क्या क्या प्रश्न पूछे जाएंगे, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ज़्यादा अगर मैं पढ़ूंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो। यहाँ पे झारखंड राज्य से संबंधित सब देख सकते हैं सिलेबस क्या दिया गया और मैट्रिक स्तर से पूछा जाएगा। जो जो दोस्तों मैट्रिक अभी अभी पास किया उसके लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है दोस्तों, क्योंकि उसे सब कुछ पता है, वो मैट्रिक एग्जाम दिया, वही सब प्रश्न पूछा जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं शारीरिक जाँच परीक्षा मेडिकल में आपको पुरुषों के लिए दस किलोमीटर दौड़ाया जाएगा साठ मिनट में, एक घंटे में, और महिलाओं के लिए पाँच किलोमीटर दौड़ाया जाएगा चालीस मिनट में। और एग्जाम से बहुत अच्छा है दोस्तों, यानी मतलब एक किलोमीटर छः मिनट में पूरा करना है, जैसे रेलवे में आपका मतलब सोलह सौ मीटर आपको छः मिनट में पूरा करना है, यहाँ तो कम ही है दोस्तों। और यहाँ पे वही चीज़ चिकित्सा के लिए दिया गया है दोबारा से। यहाँ पे आप देख सकते हैं पत्र टू और पत्र थ्री, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है जो मैंने बताया था आपको।
यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं गोल कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं पत्र टू एंड पत्र थ्री में देख सकते हैं अनारक्षित जनरल के लिए चालीस, अनुसूचित जाति के लिए बत्तीस, पिछड़ा के लिए चौंतीस, पिछड़ा वर्ग टू के लिए छत्तीस पॉइंट फाइव, महिला के लिए बत्तीस परसेंट, महिला के लिए कम है दोस्तों। देख सकते हैं महिला लोग भर सकते हैं, लड़के लोग भरे जल्दी से। तो इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें परीक्षा शुल्क यहाँ पे दिया है दोस्तों आठ सौ रुपये है, ज़्यादा नहीं है दोस्तों। और झारखंड राज्य के अनुसूचित जाति अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए दो सौ रुपया ही है मात्र दोस्तों। ये मतलब जनरल और ओबीसी के लिए आठ सौ रुपया होगा दोस्तों। यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हैं और नॉन रिफंडेबल होगा, ये पैसा वापस नहीं किया जाएगा दोस्तों। यहाँ पे अच्छे से देख लीजिए, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। इसका आवेदन मैं एक बार पहले से और बता देता हूँ कब से स्टार्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं छब्बीस बारह, छब्बीस दिसंबर से स्टार्ट है दोस्तों इसका आवेदन। और आगे, और आगे बता देता हूँ दोस्तों इसमें क्या क्या दिया गया है। और कुछ नहीं दिया गया है दोस्तों। आप जाति और आवासीय बना लीजिए, मतलब मार्च 2017 के बाद का होना चाहिए। अगर इससे रिलेटेड कोई भी अगर जानकारी पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। और इस तरह का अपडेट अगर चाहते हैं आप तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। इस तरह के रेगुलर अपडेट आपको मिलते रहेंगे सबसे पहले दोस्तों।
तो दोस्तों हंसते रहिए और हंसाते रहिए और डेली हमारा वीडियो सुबह छः से लेकर नौ बजे के बीच पाते रहिए। तो जय हिंद।